तो आज हम बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करूंगा मैं, how to improve your English. हजारों बच्चों से मैं बात करता हूं तो कई सारे बच्चे कोटा के aspirants हो या कई सारे बच्चे हो जो भी बैकवर्ड एरिया से आते हैं, कई जगह से आते हैं, तो अधिकतर कई सारे बच्चों की English up to the mark नहीं होती। तो english कैसे इंप्रूव करना चाहिए, आज इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। english कैसे इंपोर्टेंट कर, इंप्रूव करना चाहिए। सबसे पहली चीज, किसी भी लैंग्वेज को समझने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है रीडिंग स्किल्स। आप पच्चीस से तीस मिनट जरूर रीडिंग स्किल्स करिए। रीडिंग स्किल्स करेंगे तो क्या होगा, आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। उस सब्जेक्ट में क्या बढ़ेगी, आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी तो ऑब्वियसली सीधी सी बात है, आपका लर्निंग स्किल्स भी बढ़ेगा। किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में ये बहुत मायने रखता है कि आप क्वेश्चन को कितनी जल्दी समझ रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चन को यदि आप ज्यादा टाइम लगाएंगे तो फिर आपके लिए बड़ा मुश्किल होगा उस क्वेश्चन का सही आंसर आना। दूसरी चीज, english को इंप्रूव करने के लिए जो दूसरी चीज है सेम मीनिंग। सेम मीनिंग की जो की जो एक कंसेप्शन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे सही कई बार वो तो होता है, कई बार बच्चे लाइक का मतलब क्या समझते हैं, पसंद करना, लेकिन क्या होता है लाइक का मतलब जैसे। कई सारे शब्द होते हैं ऐसे जो कई सारे एक ही सेम वर्ड्स अलग अलग तरीके के मीनिंग देते हैं, लेकिन उनका उच्चारण सेम ही होता है। तो कहीं हमें एक ही शब्द के कई सारे सेम मीनिंग्स अर्थ, कई सारे अर्थों को याद रखना है। तीसरी चीज जो हमें होता है, जिससे सेम मीनिंग से हमारी वोकेब पावर बढ़ेगी और हमारी किसी भाषा में अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी। तीसरी चीज है हमारी प्रीफिक्स एंड सफिक्स। किसी भी चीज में हम प्रीफिक्स एंड सफिक्स लगाकर कई सारे वर्ड फॉर्मेशन बना सकते हैं। जैसे मैंने बोला रेगुलर, मैंने कर दिया उसको इरेगुलर। मैंने बोला लाइक, डिसलाइक, कंफर्ट, डिस्कम्फर्ट, तो यहाँ पर क्या हो गया, ये हमारा डिस क्या हो गया, एक तरीके से प्रीफिक्स हो गया। ये बात लैंग्वेज में सब तरह की टर्म्स में, साइंस की टर्म्स में भी चलती है। दूसरी चीज सफिक्स। सफिक्स भी हमारा जैसे सफिक्स से भी हम कई सारे, जैसे हो गया किसी चीज में हमने एबल लगा दिया तो सफिक्स हो गया, नेस लगा दिया तो ब्यूटीफुल लगा दिया तो ब्यूटीफुल हो गया, तो इस तरीके एल वाई लगा दिया तो हमने इस तरीके से कई सारे शब्द भी हम वर्ड फॉर्मेशन बना सकते हैं। तो यही एग्जैक्टली मैं आपको बताना चाहूंगा, यदि हम तीन चीजों को करेंगे तो हमारा इससे काफी अच्छी improve english हो जाएगी। ठीक है, thank you.